आज मैं आप लोगों को जिक्के क्लास टू का चेप्टर बन का टेस्ट लूँगी क्लास टेस्ट आप इस कॉस्चन को देखें और इसे ध्यान से करें पहले मैं कॉस्चन नंबर वन आपको बता रही हूं कॉस्चन नंबर वन है टीक दा कॉरेप्ट ओप्शन सही ओप्शन पर टीक लगाना है जो कॉस्चन सही होंगे उस पर टीक लगाना है एग इंसेक्ट के कितने पायर होते हैं A, 4, B, 6, C, A जो सही अप्शन होगा उसमें आपको टीक लगाना है कॉस्चन नंबर टू ब्लांक्स इस दा मोस्ट बीटिफुल और कलर्फुल इंसेक्ट ब्लांक्स इस दा मोस्ट बीटिफुल और कलर्फुल इंसेक्ट अप्शन है A में फायर फ्लाई, B ड्रैगोन फ्लाई, एंड शी बटर फ्लाई जो इंसेक्ट जो ऑप्शन सही है उसमें आपको टिक लगाना है आप उसे अपने नोट बुक में लिखें कॉस्चन नंबर वन अब यह है कॉस्चन नंबर टू राइट टी फॉर प्लू और एफ फॉर फॉर फॉर्स सही सेंटेंस के लिए टी लिखना है और गलत सेंटेंस के लिए फॉर्स लिखना है वन में है वी कैन सी फायर फ्लाई इन समर सिजन हम लोग फायर फ्लाई को समर सिजन में देख सकते हैं यह सेंटेंस सही है या गलत है अगर सही है तो टी लिखें और अगर गलत है तो एफ लिखें कोस्टेंस नमबर तू वी कैन हीर क्रिकेट साउंड इन रेनी सीजन हम लोग क्रिकेट का साउंड क्रिकेट यानी जिंगू उसका साउंड बर्शाथ के मौसम में सुन सकते हैं यह सेंटेंस सही है यह स्टेटमेंट सही है तो आप इसमें टी लिखें और अगर गलत है तो एफ लिखें कोस्टन नमबर त्री एंसर दव फॉलोविंग कोस्टन नीचे दिये हुए प्रस्तों का उप्तार देंग Heart is Insect Insect क्या है मैंने आप लोगों को Chapter 1 जब पढ़ाई थी तो उसमें आप मैंने आपको लिख वाया थावाट है Insect अगर आपको इसे याद है तो आप इसे लिखे Heart is Insect Insect क्या होता है Question No.2 Write the name of six insects छे Insect का आपको नाम लिखना है One second Write the name of six insects छे Insect का नाम लिखना है इन सारे question को आप एक बार फिर से देखे आप इसका answer अपने notebook में लिख कर रखेंगे मैं अगले वीडियो में फिर इसका answer भी जूँगी आप इससे अपने answer को match करेंगे यह 10 marks का आपका टेस्ट है आप इससे लिखें अपने notebook में नेस्ट अगले वीडियो में इससे लिवी छोः रखेंगे झाल झाल झाल